गाईज आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इंस्टाग्राम की स्टोरी में ऐसे मल्टिपल फोटो कैसे एड़ कर सकते हैं और इसी के साथ बताऊंगा कि आप इंस्टाग्राम की स्टोरी में बैक्गराउंड कैसे एड़ कर सकते हैं गाईज इस्टोरी में multiple photo एड़ करना और इस्टोरी में background एड़ करना ज़ाज तर दोनों similar हैं बस इन दोनों में थोड़ा ही different है तो मैं आपको ये दोनों एड़ करना सिखा दूंगा इस्टाग्राम की स्टोरी में मल्टिपल फोटो एड़ करने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा तो गाईज आज की वीडियो शुरू करते हैं गाईज सबसे पहले में स्टोरी में मल्टिपल फोटो एड़ करने का तरीका बताऊंगा तो स्टोरी में multiple photo add करने के लिए एक app की जरूत पड़ेगी तो app को download करने के लिए पहले store open कर ले फिर search करें Gbox फिर इस app को install कर ले फिर app को open करें अगर आप इस app में sign in करना चाते हो तो कर ले नहीं तो इस skip के option में click कर दे फिर आपको यहां बहुत सारे feature दिखेंगे यह सारे feature Instagram से related है यह सारे features को use करने के लिए यह app पैसे मांगता है तो हमें story में multiple photo को add करने के लिए इन feature की जरूत नहीं है आप नीचे थोड़ा स्क्रोल करोगे तो यह Gbox का keyboard मिलेगा हमें सिर्फ इसकी जरूत है और यह free है गाईज अगर आपको इस app के बाकी के pad वाले feature को फिरे में use करना हो तो comment करके बता देना मैं इस app के mode version का link आपको description में provide कर दूँगा तो गाईज आप इस Gbox वाले option में click करें फिर next में click कर दें उसके बाद इस Gbox keyboard को दो permission देना होगा तो इस enable in setting में click कर दें फिर इस Gbox keyboard में click करें फिर ok में click कर दें फिर back चले जाएं फिर इस select input method में click कर दें फिर यहां से Gbox keyboard में click कर दें फिर done में click करें फिर instagram open कर लें फिर your story में click करें फिर ऐसे swipe up करके कोई भी photo को select कर लें नहीं तो camera तो open ही है कहीं की भी photo ऐसे खीच लें फिर इस double A में किलिक करें उसके बाद Gbox का keyboard उपन हो जाएगा फिर आप इस gallery के icon में किलिक करें फिर इस story में जो photo add करना चाते हैं उसे add कर लें आप यहां से folder भी change कर सकते हैं फिर इस photo को add करने के बाद ऐसे जितनी photo को add करना हो उन्हें add कर लें फिर उन्हें अपने हिसाब से arrange कर लें फिर इसको अपने story में share कर दें फिर आपको इस सारे multiple photo story में दिल जाएंगे तो guys अभी आपके phone में Gbox का keyboard open है तो आप अगर पहले वाला keyboard open करना चाते हैं तो आप इस keyboard के space देने वाले key में long press करें फिर आप अपना पहले वाला keyboard add कर लें अगर यहां से keyboard change नहीं होता तो आप mobile setting open करें फिर additional setting में क्लिक करें फिर language and input में क्लिक करें फिर इस current keyboard के option में क्लिक करके अपना पुर्वाने वाला keyboard select कर लें तो गाईज हम में आपको बताता हूँ कि story में background कैसे add करना है तो story में background add दो तरीके से होगा मैं आपको यह दोनों तरीका बताता हूँ तो पहला तरीका simple है तो वही story में क्लिक करके यहां से swipe up करके gallery से ही background add कर लें अगर आपके पास background नहीं है तो डाउनलोड कर लें background को add करने के बाद फिर वही gbox वाले keyboard की मदद से कोई भी photo को add कर लें फिर इस story को post कर दें तो दूसरा तरीका है कि जो photo आपने पहले से instagram में upload कर रखी है तो उस story में add करके background कैसे add करें तो आप अपनी जो भी post को story में लगाना चाते हैं तो उस post के नीचे इस share वाले option में क्लिक करें फिर add post to your story में क्लिक कर दें फिर उस post को थोड़ा zoom करके ऐसे right corner की तरफ कर दें फिर इस double A के option में क्लिक कर दें फिर वही इस gallery के icon में क्लिक करके background add कर लें के right side के corner को ऐसे ढखे की right side वाले corner की तरफ हलका सा gap रह जाए आप उस right side corner को complete भी ढख सकते हो लेकिन आपको background जादा right side नहीं करना अब जो आपकी post पीछे की तरफ चली गई थी उसे आगी तरफ लाना है तो इसके लिए जब आप इस background में tap करोगे तो ये background फोड़ा सा zoom in होगा और यहाँ right side में वो आपकी post दिखेगी तो आपको background ऐसे set करना है की टैब करने पर आपकी वो post थोड़ी दिखे फिर आप इस right में 5-6 बार screen पर जली जली टैब करें फिर वो post आगी आ जाएगी आपको इसे screen recorder में समझ नहीं आया होगा तो मैं आपको इसे दिखाता हूँ तो आपको इसे right side में जल्दी जल्दी टैब करना है फिर वो post आगी आ जाएगी फिर इस story को upload कर दे आप इस story में background एड़ हो चुका है आप ऐसे ही instagram की story में multiple photos and background एड़ कर सकते हैं कर एड़ता है कर एड़ता है चाल कर लो कर दो 3 ileri